को पानी पिलाने वाली पीएचईडी विभाग में मल्टी स्टेट कंपनियों की एंट्री के बाद विवाद गर्मा गया है। मल्टी स्टेट कंपनियों की निविदा प्रक्रिया में हिस्सा लेने पर प्रदेश के हजारों संवेदकों पर रोजगार का संकट आ गया है, क्योंकि प्रदेश के कोई संवेदक इतना सक्षम नहीं कि इतनी बड़ी निविदा प्रक्रिया में हिस्सा ले पाए।
केंद्र सरकार की हर घर तक पानी पहुंचाने वाली योजना जल जीवन मिशन पर Rajasthan में कोहराम मचा है। जल जीवन मिशन के ठेके निरस्त होने के बाद विभाग में अब नया बवाल शुरू हो चुका है। मिशन में पहले खंड, वित्त और संभाग स्तर पर पेयजल योजनाओं के लिए निविदा निकाली गई थी, लेकिन बाद में इन निविदाओं को निरस्त कर फिर से टेंडर आमंत्रित किए गए। नए नियमों के मुताबिक ठेकेदार अब संभाग स्तर पर ही निविदाओं में हिस्सा ले सकते हैं, जबकि पहले ऐसा नहीं था। ठेकेदारों ने विभाग के इस फैसले पर नाराजगी जाहिर की और मल्टी स्टेट कंपनियों से मिलीभगत का आरोप लगाया है। ठेकेदार अब सवाल उठा रहे हैं कि अचानक विभाग ने संभाग स्तर की निविदा निकालने का फैसला कैसे ले लिया।
अगर हमारी नहीं सुनी, ठोस आश्वासन अगर 12 तारीख को नहीं मिला तो हम पूरे Rajasthan के जितने भी ठेकेदार हैं यहाँ इकट्ठा होकर कार्य बहिष्कार भी करेंगे और कोर्ट में अगर जाना पड़े तो कोर्ट में भी जाएंगे।
इस फैसले से ठेकेदारों और मजदूरों के 15,000 परिवारों, मतलब करीब 50 लाख से ज्यादा मजदूरों पर आर्थिक संकट पैदा हो जाएगा। केवल संभाग स्तर पर निविदा प्रक्रिया में भाग लेने की शर्त से ठेकेदार खफा हैं, क्योंकि अब प्रदेश की कोई कंपनी इस प्रक्रिया में भाग नहीं ले पा रही। निविदा की ऊंचे दरें निर्धारित करने पर इन पर रोजगार का संकट पैदा हो गया है। विभाग द्वारा 250 से 1500 करोड़ तक के टेंडर निकाले जाने के बाद प्रदेश के सभी कॉन्ट्रैक्टर्स इन प्रक्रिया से बाहर हो गए हैं। इसीलिए अब इस निविदा में मल्टी स्टेट कंपनियां ही भाग ले सकती हैं।
चीफ साहब को ज्ञापन दे दिया है, जो जेजेएम में जो स्कीम है इन्होंने बड़े टेंडर लगाए कि इनको तुरंत प्रभाव से कैंसिल कर पर पूर्व की भांति टेंडर लगाए जाएं। फिर हमने 12 तारीख को यहाँ बुलाया सबको, आगे की चीफ साहब से कह दिया है कि आप 12 तक हमको निर्धारित करें समय, क्या करने जा रहे हो, अन्यथा 12 तारीख को अपन इकट्ठे होकर आगे की रणनीति तैयार की जाएगी।
उदयपुर संभाग की कॉन्ट्रैक्ट निविदा 1500 करोड़, भरतपुर संभाग में 1040 करोड़, बीकानेर संभाग की 980 करोड़, Jaipur संभाग प्रथम की 670 करोड़, Jaipur संभाग द्वितीय अलवर की 680 करोड़, कोटा संभाग की 830 करोड़, जोधपुर संभाग प्रथम की 600 करोड़ और जोधपुर संभाग द्वितीय की 640 करोड़ की निविदाएं निकाली गई हैं। चीफ इंजीनियर ग्रामीण का कहना है कि उच्च स्तर पर मामले को दिखाया जाएगा।
ये चाह रहे हैं कि जब बहुत बड़े टेंडर कर दिए, यहाँ वाले लोकल ठेकेदार वो नहीं आता है, तो उसके लिए अपन बात करेंगे जरा ऊपर साहब से।
सरकारी स्तर पर जो भी निर्णय होगा वह तो बात फिर से बताया जाएगा।
ठेकेदारों ने सरकार से नई निविदा को फिर से लाने की मांग की है, क्योंकि इस फैसले से 50 लाख से ज्यादा मजदूर सीधे प्रभावित हो रहे हैं। Ashish Chauhan, Zee Media, Jaipur.